सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? सब्सक्राइब कीजिए legend bodybuilding को, क्योंकि यहाँ पर आपको बॉडी बिल्डिंग से रिलेटेड अपडेट देखने को मिलती है। तो भाई बढ़ते हैं अपनी पहली अपडेट की ओर, जो कि है अपने नूर खान की ओर से। सो गाइस, अपने नूर खान की ना काफी समय के बाद अपडेट लेकर आ चुका हूँ आप सभी के लिए। तो भाई ये ना अपनी इंस्टाग्राम स्टोरी में बताते हैं कि ना कम्पीट करने वाले अपने शेरू क्लासिक में, और ये कहते हैं I am back baby. और रही बात इनकी फिजिक की, तो इन्होंने अपना लेटेस्ट फिजिक अपडेट भी शेयर कर दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं। तो भाई अपने नूर खान ना ऑलमोस्ट ट्वेल्व वीक्स आउट अपने शेरू क्लासिक के लिए, और भाई ये ना तीन साल के बाद कम्पीट करने वाले हैं। एक तरह से हम ये भी कह सकते हैं कि अपने नूर खान कमबैक करने वाले अपने बॉडी बिल्डिंग के करियर में। तो भाई देखते हैं कि अपने नूर खान कैसा कमबैक करते हैं। बाकी भाई इनकी तरफ से जो भी अपडेट आएगी आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो इसके बाद बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि आ रही है अपने I F B B pro Manoj Patil की ओर से। सो गाइस, अपने manoj PATIL ने अपना रिसेंट फिजिक अपडेट हमारे साथ शेयर कर दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं कि अपने manoj PATIL प्रेजेंट टाइम में कैसे लग रहे हैं। और ये ना इस समय अपना बल्किंग फेज में है और इनका करंट वेट है 94 केजी। और भाई ये ना 14 वीक्स आउट अपने दिल्ली वाले प्रो शो के लिए। तो भाई देखते हैं कि अपने manoj PATIL दिल्ली वाले प्रो शो में क्या इंप्रूवमेंट लेकर आने वाले हैं। बाकी भाई इनकी तरफ से जो भी अपडेट आएगी आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो इसके बाद बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि आ रही है VITENDER SINGH की ओर से, जो कि अपने इंडिया के लेजेंड बॉडी बिल्डर हैं। तो भाई इनकी तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है कि इन्होंने कम्पीट किया था मिस्टर यूपी में मास्टर कैटेगरी में, और भाई ये जीत जाते हैं उसमें गोल्ड मेडल। तो भाई मैनी मैनी कॉन्ग्रेचुलेशन अपने वितेंद्र गुरुजी। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको ढेर सारी शुभकामनाएं। और भाई आप लोग भी नीचे कमेंट बॉक्स में गुरुजी को कॉन्ग्रेचुलेशन लिख सकते हैं। तो इसके बाद बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि आ रही है आनंद आर्नोल्ड की ओर से, जो कि व्हीलचेयर कैटेगरी में कम्पीट करते हैं। तो भाई इनकी तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट आ रही है कि ये कम्पीट करने वाले अपने आर्नोल्ड क्लासिक में, जो कि भाई कोलंबस में हो रहा है पांच मार्च को। तो भाई ये फोर डे आउट अपने आर्नोल्ड क्लासिक के लिए। तो भाई ऑल द बेस्ट करते हैं अपने आनंद आर्नोल्ड और आर्नोल्ड क्लासिक के लिए। बाकी भाई इनकी आगे की अपडेट भी आपको इस चैनल पर देखने को मिल जाएगी। तो इसके बाद बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि आ रही है अपने हिमांशु शर्मा की ओर से। सो गाइस, अपने हिमांशु शर्मा जो कि कम्पीट करने वाले हैं शेरू क्लासिक में, तो इन्होंने अपना लेटेस्ट फिजिक अपडेट शेयर कर दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, जिसमें कि ये काफी ज्यादा ह्यूज और एक अच्छी कंडीशनिंग में नजर आ रहे हैं। Chest and shoulder on point, abs भी काफी ज्यादा पॉप आउट हो रहे हैं और आप लोग इनकी लेग्स भी देख सकते हैं जो कि काफी ज्यादा ह्यूज लग रही हैं। और ये कम्पीट करते हैं बॉडी बिल्डिंग कैटेगरी में, और भैया ना साथ में पावर लिफ्टिंग भी करते हैं। उनके कोच अपने मुकेश गहलोत गुरुजी। बाकी इनसे रिलेटेड आप सबके क्या थॉट्स हैं आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो चलिए दोस्तों बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की ओर, जो कि आ रही है I F B pro Ravneet Singh की ओर से। तो भाई इन्होंने अपना लेटेस्ट फिजिक अपडेट शेयर कर दिया है, जो कि आप लोग देख सकते हैं, जिसमें कि आप लोग देख सकते हैं कि अपने RAVNEET SINGH कितनी अच्छी कंडीशनिंग में लग रहे हैं। Chest and shoulder on point, abs भी काफी ज्यादा पॉप आउट हो रहे हैं, ओबलिस क्लियर रूप से दिखाई दे रहे हैं और भाई ये ना काफी ज्यादा डिप्लीटेड नजर आ रहे हैं। और इनकी इस फिजिक को देखकर ऐसा लगता है कि ये जल्दी किसी कंपटीशन में कम्पीट करने वाले हैं। और भाई कुछ ही समय में अपना थाईलैंड प्रो शो भी होने वाला है, तो मुझे तो ऐसा लगता है कि अपने RAVNEET SINGH Thailand pro show में कम्पीट करेंगे। हालांकि इनकी तरफ से कोई भी अपडेट नहीं आई है कि थाईलैंड प्रो शो में कम्पीट करेंगे। बाकी भी आप सबको क्या लगता है कि अपने RAVNEET SINGH Thailand pro show में कम्पीट करेंगे या नहीं, इनसे रिलेटेड आप सबके क्या थॉट्स हैं आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। तो इसी के साथ बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की ओर, जो कि आ रही है आप सबके फेवरेट Abhishek YADAV की ओर से। तो भाई Abhishek YADAV जो कि कम्पीट करने वाले हैं शेरू क्लासिक में। तो भाई उन्होंने अपना रिसेंट फिजिक अपडेट हमारे साथ शेयर कर दिया है, जो कि आप लोग दे सकते हैं। हालांकि इन्होंने अपना फुल फिजिक अपडेट नहीं दिया है, लेकिन भाई ये अपडेट भी काफी है इनकी करंट कंडीशनिंग को जानने के लिए। तो भाई आप लोग इनके चेस्ट और शोल्डर देख सकते हैं, जो कि काफी ज्यादा ह्यूज लग रहे हैं और एक अच्छी कंडीशनिंग में नजर आ रहे हैं। और भाई ये कहते हैं कि इस पर ये काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट लेकर आने वाले हैं शेरू क्लासिक में। तो भाई अभी तो शेरू क्लासिक को ऑलमोस्ट तीन महीने रह चुके हैं, तो भाई और भी इंप्रूवमेंट ला सकते हैं अपने Abhishek YADAV. बाकी भाई आप सबको क्या लगता है कि अपने Abhishek YADAV इस बार के शेरू क्लासिक में प्रो कार्ड जीत पाएंगे या नहीं, इनसे रिलेटेड आप सबके क्या थॉट्स हैं, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके तो बता सकते हैं। तो इसके बाद बात करते हैं अपनी अगली अपडेट के बारे में, जो कि आ रही है अपने current mister Olympia champion haddi choopan की ओर से, जिसमें कि अपने लेग्स की करंट कंडीशनिंग दिखाते हैं और भाई अपने दांतों की भी अपडेट देते हैं, जो कि आप लोग दे सकते हैं। और भाई मैं तो काफी ज्यादा चौंक गया था इनके इस अपडेट को देखकर, जिस भाई चिकन को चबा चबा करना भाई इनके दांत भी खत्म हो चुके हैं, अब कुछ ही दांत रह गए हैं इनके। और ये बताते हैं कि ना भाई चैंपियन बनने के लिए आपको काफी ज्यादा सेक्रीफाइस करने पड़ते हैं। बाकी भाई इनसे रिलेटेड आप सबके क्या थॉट्स हैं, आप लोग मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। तो भाई आज के लिए बस इतना ही रखते हैं, आपको मिलते हैं कल किसी को नई वीडियो के साथ। अगर आपको यह वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी हो तो वीडियो को like share subscribe and thanks for watching. मिलते हैं आपको कल किसी को नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए till then take care and bye.